पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना मौनसून की एंट्री के बाद भी अब तक पर्याप बारिश क्यों नहीं हो सकी इसके बारे में भी बताया गया है वहीं अगले दो दिनों के मौसम का पुर्वानुमान भी सामने आया है और लोगों को सतर्क किया गया है मंगलवार से पटना के साथ सार दक्षिन बिहार के कई जिलों में कुछ एक स्थानों पर बारिश के आसार है ऐसी स्थिती अगले दो से तीन दिन तक बनी रह सकती है हलांकि हलकी से मध्यम बारिश कई जगहों पर हो सकती है आयमडी पटना की आधिकारिक जानकारी के अनुसार दक्षिन बिहार में रोतास भबुआ और अंगाबान गया भोचपुर बकसर और नवादा जिलों में एक दो स्थान पर भारी बारिश होने की आश्रंका है इस दोरान में गरजन का भी पुर्वानुमान है बता दें कि अभी मौनसून की अक्षिय रेखा बिहार से बाहर बनी हुई है यही वज़ा है कि व्यापक बारिश बिहार में नहीं हो पा रही है बिहार में अभी तक सामान्य से 24 प्रतिशत कम 563 मिलिमिटर बारिश हो चुकी है मुजफरपुर का मौसम पिछले दो दिनों से सामान्य स्थिती में हैं कुछ समय के अंतराल पर धूपछाओं की स्थिती बन रही है मौसम विभाग के रिकॉर्ड के अनुसार सोमबार को अधिक्तम तापमान 32.4 डिग्री सेलसियस दर्श किया गया वहीं नियुनतम तापमान 26.2 डिग्री सेलसियस रहा रिकॉर्ड के तैत बीते 24 घंटे में करीब 2 डिग्री तापमान नीचे गया है वहीं आने वाले दो दिनों में उत्तर भिहार जिलों में हलकी बारिश की संभागना जताई गई है भागलपुर का मौसम भी खुशनुमा बना हुआ है जिले में सोमबार को दिन भर आसमान में बादलों की आवज़ा ही जारी रही कुछ जगहों पर 7.1 मिलिमीटर हलकी बारिश भी हुई मंगलवार को भी हलकी से मध्यम बारिश का नुमान लगाया गया है 26 अगस्त को अधिक्तम तापमान 33.5 डिग्री और नियुनतम तापमान 26 डिग्री रहा दिन भर पूर्वा हवा चलती रही हवा की गती 7.8 किलोमेटर प्रती घंटे रही हवा में नमी की अधिक्तम आदरता 81 प्रतिशत रहा दियू सबोर के ग्रामीन कृषी मौसम सेवा के नोडल पता अधिकारी डॉक्टर विरेंद्र कुमार ने बताया कि 28 अगस्त जिल्ह में अनेक स्थानों पर मध्यम वर्षा होने का अनुमान है कुछ जगहों पर भारी बारिश भी हो सकती है अधिक्तम तापमान 33 से 34 जिग्री और नियुंतम ताप 25 जिग्री रहने की संभावना है 10 से 20 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार से उत्तर पूर्वा हवाज चल सकती है विरो रिपोर्ट सिटी पोस्ट लाइड